Hi mommies and daddies, welcome back to MomCom India. आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ अपनी डॉटर का बाथ रूटीन। ये विंटर बाथ रूटीन है बिकॉज उसका बर्थ हुआ था 19 नवंबर को और एक महीने बाद पीक विंटर शुरू हो गई थी। हम उसे डेली बाथ देते हैं। इस वीडियो में आप देखेंगे उसके पापा उसे बाथ दे रहे हैं। सो ये रूटीन आप अपने बच्चों के साथ भी फॉलो कर सकते हैं throughout the year minus the winter part. और अगर अभी विंटर्स आपके वहाँ पे चल रही हैं तो आप ये वीडियो यूज़ कर सकते हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपसे एंड में डिस्कस करूंगी। Now let's get started. तो सबसे पहले हम हीटर मूव करते हैं बाथरूम में और बाथरूम को थोड़ा सा वार्म कर लेते हैं। फिर हमने यहाँ पे टब का वॉल्व बंद किया, ऐसा इसलिए क्योंकि हम टब में थोड़ा गुनगुना पानी भरेंगे। इतना पानी कि बच्चे के जो पैर हैं वो पानी में आ जाए, जिससे वो काफ़ी रिलैक्स फील करे। उसके बाद हम यहाँ बेदिंग चेयर रख देंगे जो टब के साथ ही आई है, और उसके ऊपर एक मसलिन क्लॉथ बिछा देंगे ताकि जो चेयर का प्लास्टिक है वो बच्चे को इरिटेट ना करे। अगर आपके पास एक थर्मोमीटर है तो आप पानी का टेम्परेचर भी चेक कर सकते हैं। अब एक अलग बकेट में हम गुनगुना पानी भर लेंगे जिससे हम बच्चे को बाथ देंगे। तो बाथरूम को पूरा रेडी करने के बाद ही हम बेबी को बाथरूम में लेके आएंगे। बेबी के सबसे पहले पैर आप बाथ टब में डालिए ताकि वो कंफर्टेबल हो जाए, और फिर हल्का हल्का पानी आप अपने हाथ के ऊपर लेके पूरा बेबी की बॉडी पे डालिए जिससे कि बॉडी टेम्परेचर एडजस्ट हो जाएगा। अब आप बॉडी वॉश, सोप जो भी यूज़ करना चाहते हैं वो ले लीजिए, अपने हाथों पे उसका लैदर बनाइए और फिर सबसे पहले लेग्स से स्टार्ट कीजिए जिससे बेबी को काफ़ी कंफर्टेबल लगेगा। आप देख सकते हैं कि बेबी को यहाँ ना रोना आ रहा है ना कोई प्रॉब्लम हो रही है, बिकॉज बेबी काफ़ी कंफर्टेबल है, इनफैक्ट इंजॉय कर रही है। तो लेग्स पे अच्छे तरीके से आप क्लीनिंग कीजिए, मेक श्योर कि फिंगर्स के बीच से आप सारी मैल हटा दें बिकॉज वहाँ पे कभी-कभी बहुत गंदा रहता है। अच्छे से folds of the skin, knee के जो नीचे का पार्ट है वो सारा क्लीन कर लें। अब बारी आती है अपर बॉडी की। तो सेम तरीके से हम पहले अपर बॉडी को क्लीन वाटर से थोड़ा सा वेट करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे बॉडी वॉश यूज़ कर रहे हैं, बॉडी वॉश लेंगे और बिल्कुल हल्के हाथों से बॉडी वॉश को लगाना शुरू करेंगे। अब अपर बॉडी में जो नेक एरिया है वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बच्चे का दूध जो है वो नेक एरिया में गिरता है, मैल जम जाती है फोल्ड्स ऑफ द स्किन में, तो वो आपको अच्छे से क्लीन करना है। आर्मपिट्स आपको अच्छे से क्लीन करना है। बच्चे इतने कपड़े पहनते हैं विंटर्स में, स्वेट भी आ जाता है। फिंगर्स के बीच के एरिया को आपको क्लीन करना है। ये सब क्लीन करने के बाद अगेन हम हाथ के ऊपर हल्का हल्का पानी डालेंगे और साफ पानी से अपर बॉडी को भी क्लीन कर लेंगे। ओके, थर्ड स्टेप है अब बेबी की बैक क्लीन करना। अगेन कई बार बच्चों का दूध जो है वो पीछे तक पहुंच जाता है जब दूध गिर जाता है, तो बैक को भी अच्छे से क्लीन करना बहुत ही ज़रूरी है। बैक में भी नेक के पीछे का एरिया क्लीन कीजिए, बैक को अच्छे से रब कीजिए, बच्चे का जो प्राइवेट एरिया है वो सारा अच्छे से क्लीन कीजिए। एंड यहाँ पे भी बिल्कुल हल्का हल्का आपने पानी डालना है, प्रेशर से पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। और अब बारी आती है हेड और फेस की, जिससे मैक्सिमम पेरेंट्स घबराते हैं, पर घबराना नहीं है, सही टेक्निक यूज़ करनी है। यहाँ पे हमने सीधा पानी नहीं डालना है, हाथ में पानी लेके सबसे पहले आप हेड को और फेस को क्लीन कर लीजिए। उसके बाद आप अपने हाथ में वॉश एंड शैम्पू ले लीजिए और सबसे पहले हेड से शुरू कीजिए। बहुत ही हल्के हाथ से आप हेड में शैम्पू लगाइए। मेक श्योर जो आप शैम्पू यूज़ कर रहे हैं या वॉश यूज़ कर रहे हैं वो टीयर फ्री हो, ताकि बच्चे की आंखों में कोई इरिटेशन नहीं हो। और उसी के साथ हम फेस को भी क्लीन कर देंगे। फेस को क्लीन करना बहुत ही ज़रूरी है बिकॉज फेस पे मैक्सिमम डर्ट जो है वो अट्रैक्ट होती है, इसीलिए इसको हम क्लीन करेंगे। और अब हम इसको वॉश करेंगे साफ़ पानी से। तो साफ़ पानी से वॉश करते हुए आप देख सकते हो कि यहाँ पे थंब और पहली फिंगर के बीच में एक होल बनाया गया है और उस होल में पानी डाला जा रहा है, जिससे कि कम पानी डलता है और अच्छे से बेबी का हेड और फेस बिल्कुल क्लीन हो जाता है। तो अगेन हम साफ पानी लेंगे अपने हाथ में और इसको क्लीन कर देंगे। तो आप देख सकते हो बेबी बिल्कुल कंफर्टेबल है, उसको बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं हो रही है। ये कंफर्ट थोड़े टाइम के बाद डेवलप होता है। शुरू में जो न्यूबॉर्न बेबीज़ होते हैं वो काफ़ी रोते हैं, तो आपको घबराना नहीं है। आपकी टेक्निक जब तक सही है आप कंटिन्यू करते रहिए, बेबीज़ कंफर्टेबल हो जाएंगे। अब क्योंकि हमारे टब का पानी गंदा हो गया है with all the wash and shampoo, तो हम टब के पानी को निकाल देंगे और एक बार पानी निकल गया तो फिर एक बार और हम साफ पानी से बेबी की पूरी बॉडी को क्लीन कर देंगे, जस्ट पानी के साथ, ताकि सारी बॉडी अच्छे तरीके से क्लीन हो जाए। तो पोस्ट बाथ प्रोसेस भी बहुत इंपॉर्टेंट है। बच्चे को आप टॉवल में रैप कीजिए, बॉडी को बहुत ड्राई मत कीजिए, सिर्फ पैट ड्राई कीजिए टॉवल से और इमीडिएटली मॉइस्चराइज कीजिए ताकि बॉडी का जो मॉइस्चर है वो रिटेन हो सके, नहीं तो बच्चों को ड्राइनेस की प्रॉब्लम आती है। तो सबसे पहले फेस क्रीम लगाइए और उसके बाद पूरी बॉडी पे अच्छे तरीके से एक अच्छी बेबी क्रीम लगाइए जिससे बच्चे की बॉडी सॉफ्ट और बिल्कुल सपल फील करे, अदरवाइज भी बच्चे काफ़ी इरिटेटेड फील करते हैं। उसके बाद आप बच्चे को ड्रेसअप कीजिए डिपेंडिंग ऑन आपके वहाँ पे वेदर क्या है। And that's it, your baby is absolutely ready. So guys, ये था सिंपल सा बाथ प्रोसेस। आप इसे ऑल ईयर राउंड फॉलो कर सकते हो, सिर्फ जो हीटर वाला स्टेप है वो निकाल सकते हो अगर आपके वहाँ पे समर्स हैं। अब I am sure आपके मन में क्वेश्चन होगा कि मैंने क्या प्रोडक्ट्स यूज़ किए, इतनी सारी चीज़ें आपने देखी, बॉडी वॉशेस देखे, टब देखा, मसलिन क्लॉथ देखा, टावल देखा। तो बहुत ही सिंपल है। MomComIndia का एक स्टोर फ्रंट बनाया हुआ है हमने अमेजॉन पे, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। उस स्टोर फ्रंट में कैटेगरी वाइज आपको वो सारे प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे जो हम नूर पे और कबीर पे यूज़ करते हैं। तो आप उस स्टोर फ्रंट पे जाइए, वहाँ पे साइन अप भी कर लीजिए ताकि just in case product available नहीं है तो जब होता है तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा और वहाँ से जाके आप अपनी परचेजेस कर सकते हैं। ये परचेज आपकी डायरेक्ट अमेजॉन से होगी, विच आई एम श्योर आजकल बहुत लोग यूज़ कर रहे हैं, considering maximum people are doing online shopping, which we also do. और स्पेशली गाइज मैं हाईली रिकमेंड करूँगी ये टॉवल और जो मसलिन क्लॉथ आपने देखा जो Swaddle है, बिकॉज ये बहुत ही ज़रूरी हैं, बहुत हाई क्वालिटी हैं, बहुत लंबा चल जाते हैं और अलग-अलग चीज़ों के लिए भी यूज़ होते हैं। जैसे Swaddle को आप न्यूबॉर्न बेबी के Swaddle करने के लिए भी यूज़ करते हो, बाथ के लिए भी यूज़ करते हो, मालिश के लिए भी यूज़ करते हो और समर्स में ओढ़ने के लिए भी यूज़ करते हो। तो मल्टीपर्पज़ प्रोडक्ट्स हैं, बट ये बहुत जल्दी निकल जाते हैं बिकॉज क्वालिटी इतनी अच्छी है। तो आप अमेजॉन स्टोर फ्रंट पर जाके सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि अगर ये आउट ऑफ स्टॉक हो तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। But do check it out, they are from the brand Plumbunny, जहाँ पे आपको बहुत अच्छे अच्छे न्यूबॉर्न एसेंशियल्स मिल जाएंगे। अगर इसके अलावा आपका कोई बाथ रिलेटेड क्वेश्चन है तो कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा।
Thank you so much for watching the video. Bye bye.